असलाम लेकुम दियर स्टुडेंट्स, ओप यौल आर फाइन, तोड़े इस ओवर सेवंटी नाइन लेक्टर अफ माथमाटिक्स फॉर क्लास री, यह गुएंग तो स्टार्ट ओवर एक्सराइस नुबर सेवन, तो प्लीज ओपन यूर बॉक्स ओन पेज नंबर एट, इन त नंबर जो है और यूज तो डिस्क्राइब पोजिशन अफ एन अब्जेक्ट, सो इडेंटिफाइ दे ओडिन पोजिशन फॉलविं अल्फाबेट, इस ओपर एबी सीजी जो है वो मैंशन करने लाइक फर्स्ट क्यों पर ए लिखेंगे, सेकेंड क्यों पर बी लिखेंगे, थर्ड की उपर सी, फॉर्थ की उपर डी, विफ्थ की उपर ए, सिक्स की उपर एफ, सेवन की उपर जी, एट की उपर एच, फिन आई, जे, इसको आप यहां तक कम्प्लीट करेंगे तो यह आपका टी तक आजएगा, अब आपने बताना है कि आपने जो अल्फाबेट सु थर्ड कोंसा लेटर बन रहा होए, आपका टी, हां यहां पर बन रहा है, ट्वेंती त Sicher 10 लेटर, तो आप यहां पे लिखेंगे यहां लेटर, क्यों आपका कौंसा लेटर बन रहा है स्टूडेंस, क्यों आपका सेवन्टींट नागत 16th letter जो है वो बन रहा है, K is the dash letter, K आपका 11th letter जो है वो बन रहा है, M is the dash letter, that is 13th, R is the dash letter, R आपके पास 18th letter बन रहा है, S is the 19th letter, आप देख सकते हैं, O is the 15th letter, ये देखिए, O is the 15th letter, L is the 12th letter, ये देखिए, आपके पास यहाँ पर L जो है, वो 12th letter के साथ है, 10th is the, J is the 10th letter, आप देखिए, जहाँ पर अपने J लिखा है, वो 10th letter बन रहा है, and G is the 7th letter, आप letters को, यहाँ पर ये जो आपके पास ordinal positions given है, इसको आपने alphabetically जो है वो लिख लेना है, और उसके पात यही alphabet को करना है, kindly solve this exercise on your books, and if ordinal number की definition को अची तरह से go through करेंगे, तो यह exercise very simple है to do, so practice this on your notebooks also, thank you so much, Allah Hafiz